नमस्कार, हमारा नाम है समरीन और आपने देखना शुरू कर दिया है Live Cities. देखिए, अब से कुछ देर पहले शिक्षा विभाग ने एक नया आदेश जारी किया है। आपको बता दें कि जैसे ही शिक्षा विभाग ने ये आदेश जारी किया, वैसे ही शिक्षकों के बीच एक बार फिर से हंगामा मच गया है। तो आज हम इसी मुद्दे पर सीधी बातचीत करेंगे सीनियर जर्नलिस्ट अरुण पांडे जी से। सबसे पहले बहुत शुक्रिया बातचीत के लिए।
धन्यवाद आपको भी।
जी अरुण जी, शिक्षा विभाग ने अब से कुछ देर पहले एक और आदेश जारी किया है, वो आदेश आपने भी पढ़ा होगा, क्या कुछ कहा गया है उस आदेश में?
हाँ। देखिए, बिहार में पाँच लाख से अधिक शिक्षक हैं, साढ़े पाँच लाख, और बहुत लंबे इंतजार के बाद ट्रांसफ़र और Posting की पॉलिसी आई थी। अब इसका बड़ी विरोध होने लगा।
बिल्कुल।
यूँ बहुत अधिसंख्य शिक्षक ट्रांसफ़र के पक्षधर थे। मैं इसकी चर्चा करता हूँ, लेकिन आज तो पहला सवाल आपने ये किया कि आदेश क्या आया है।
हम्म बिल्कुल।
कल ही सरकार ने एक आदेश दिया था। पहले तो transfer posting की पॉलिसी रद्द कर दी गई और दो लाख साठ हजार आवेदन दिए जा चुके थे।
हम्म हम्म
पाँच नवंबर से आवेदन लिया गया था और बाईस नवंबर तक आवेदन लिए जाने थे।
हम्म बिल्कुल।
तो दो लाख साठ हजार शिक्षक आवेदन कर चुके थे। एक ही आदेश में सरकार ने कल एक आदेश निकाला और कहा कि भाई transfer posting की पॉलिसी रद्द कर दी गई, कर दी जाती है और जो इसके आलोक में जिन लोगों ने आवेदन ऑनलाइन ऑनलाइन किया था वो आवेदन भी सभी रद्द कर दिए जाते हैं।
हम्म हम्म
इतनी घोर निराशा थी शिक्षकों में, अरे जो ट्रांसफर चाहते थे, जो अपने किन्हीं कारणों से परेशान थे।
बिल्कुल बिल्कुल। हम्म हम्म सदमे में आ गए थे।
बिल्कुल ऐसे दस हजार से अधिक टीचर थे जो आज कहा कि विशेष समस्या जिनकी हो उनके ट्रांसफर पर सरकार विचार करेंगे।
जी। हम्म
कल उस आदेश में की भी था और था कि एक दिसंबर से पंद्रह दिसंबर तक फिर उसी तरह से ऑनलाइन आवेदन लिए जाएंगे।
बिल्कुल।
अब विशेष समस्या क्या होती है, ये फिर सब लोग सारे शिक्षक ऊहापोह में थे कि सरकार कहे कि विशेष समस्या को लेकर के और शिक्षकों का हम आवेदन दें और एक से पंद्रह दिसंबर तक आवेदन दें, विचार करेंगे।
हम्म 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 हम्म
तो आज जो आदेश यही आया है, एक मार्ग निर्देशिका आई आज, गाइडलाइन आया है, हाँ, कि वो विशेष समस्या क्या होगी।
बिल्कुल। गाइडलाइन जी। हम्म
देखिए, कल भी एक जानकारी थी हमें कि विशेष समस्या आखिर क्या हो सकता है।
क्या हो सकती है? जी।
तो विशेष समस्या में ये अभी जो है उसमें जो गाइडलाइन फिर वही कर दिया, एक चीज हटा दिया कि अब महिला गृह पंचायत से बाहर आप पुरुष गृह अनुमंडल से बाहर, इस बैरियर को समाप्त कर दिया।
हम्म
ये हाँ हाँ, ये ट्रांसफर पॉलिसी निश्चित रूप से उदार नीति है, इसको कहेंगे।
समाप्त कर दिया इस बैरियर को जी। अच्छा, अरुण पांडे जी भी कह रहे हैं कि ये वाली नीति हुई उदार नीति।
और सर देखिए, transfer posting की पॉलिसी को लेकर शिक्षकों ने तो आंदोलन किया है, वो किसी transfer posting की पॉलिसी के खिलाफ नहीं थे।
हम्म बिल्कुल। हम्म
उसमें जितनी शर्तें लगा दी गई, जो नीति बनी, जो नियम बने, जो प्रक्रिया अपनाई जा रही थी, उसी निश्चित रूप से प्रताड़ित हो रहे थे शिक्षक।
हम्म।
उनको लगा हम मांगा कुछ था और सरकार कर कुछ रही है।
बिल्कुल जी।
और उस नीति का सार ये था, जो हमने चर्चा भी की थी कि इस नीति का सार है कि शिक्षक घर से दूर रहकर पढ़ाएंगे, तब वो सारा बैरियर को समाप्त कर दिया गया है।
हम्म, हम्म। ठीक है।
अब उसमें क्या आज हुआ है सो मैं आपसे बता रहा हूँ।
बिल्कुल बिल्कुल।
बताया है कि जो शिक्षक और शिक्षिका गंभीर रूप से बीमार हैं, गंभीर रोग का भी बताया है कि कौन सा गंभीर रोग, जो किडनी का प्रॉब्लम हो, हार्ट का प्रॉब्लम हो, नहीं वो तो असाध्य रोग में लिखा है, मैं बारी बारी से बता रहा हूँ आपको।
हम्म। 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 कैंसर है जी। हम्म, हम्म, हम्म। अच्छा, जी, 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 जी।
तो बताया है कि पहले गंभीर रोग क्या होगा, जो किडनी का प्रॉब्लम हो, जिसको हार्ट का प्रॉब्लम हो, ऐसे जो रोगी हैं, चाहे वो खुद शिक्षक या शिक्षिका या उसके बच्चे, तो ऐसे लोगों पर सरकार विचार करेगी, ट्रांसफर करेगी उनका।
हम्म। हम्म। जी। ठीक है, ठीक है।
फिर कहा है कि जो असाध्य रोग हैं उसमें कैंसर, कैंसर किसी तरह का कैंसर, कैंसर अंत है भी तो जानलेवा।
हम्म, हम्म, हम्म।
तो सरकार ने कहा है कि भाई जो असाध्य रोग से खुद पीड़ित हैं, शिक्षक शिक्षिका नौकरी हो गई है, तो ऐसे लोग घर से दूर हैं, कहीं असहज हो रहा है, उनको इलाज कराना होता है, दवा करानी होती है, बहुत को केमो कराना पड़ता है, तो ऐसे लोगों को भी सरकार ने विचार किया कि नहीं, उनका ट्रांसफ़र की मांग जायज़ है और हमें करना चाहिए, ऐसे लोगों को कहा है।
बिल्कुल, बिल्कुल। हम्म। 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 जी। करना चाहिए। जी।
फिर जो विधवा महिलाएं हैं, अब जो विधवा हो गई, अब नौकरी तो कर ली बेचारी, अब घर से दूर कहीं भी कर ली है, तो सरकार वैसे भी पर विचार करेगी।
हम्म। हम्म।
और विधवा या परित्यक्ता, फिर विचार करेगी जो विकलांग है, विकलांगता के आधार पर नियुक्ति भी तो हुई है, तो उसमें भी सरकार ने कहा है कि नहीं, जो विकलांग है उसका भी कैटेगराइज किया है कि ऐसे शिक्षकों के भी आवेदन पर हम विचार करेंगे।
ठीक है। हम्म। हम्म। बिल्कुल जी।
फिर कहा है कि भाई जो ट्रांसफ़र जो Posting हुई उसमें बहुत लोग घर से इतना दूर हो गए हैं कि सचमुच उनको घर से दूर रहना अब एक भारी परेशानी का सबब बना है, नौकरी नहीं।
हम्म। हम्म। बिल्कुल बिल्कुल जी जी जी। कला शुरू हो गई है घर में।
हाँ, तो ऐसे लोगों को भी कहा कि नहीं, ऐसे लोगों को भी विचार करेंगे।
विचार करें।
अब उसमें देखिए तीन चार कैटेगरी हो गई।
हम्म।
पति पत्नी को भी कहा है कि जो पति पत्नी एक जगह है, इस शिक्षा मंत्री ने आपसे भी बात की थी और आपसे अनौपचारिक चर्चा में तब जब नीति नहीं आई थी, आपने उसी दिन आकर जानकारी दी कि हम सर बात किए हैं, शिक्षा मंत्री जी तो बोल रहे हैं कि ये, तभी उसके बाद घोषणा भी किए थे वो, तो आप तो उसको भी सार्वजनिक कर दी थी कि आपने चर्चा की, तो उसी दिन Live Cities के व्यूअर्स जान चुके थे कि सरकार करने क्या जा रही है, लेकिन पूरी नीति जो लेकर आई वो तो घर से दूर रखने वाली हो गई थी।
हम्म। बिल्कुल बिल्कुल जी। नहीं आई थी जी जी। हम्म। हम्म। घोषणा भी हुई थी जी। हम्म। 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 करने क्या जा रहे हैं। हम्म। हम्म हम्म।
तो ये सारे चीज़ वो पॉलिसी लेकर आई है मार्ग निषेध का, और उसमें फिर वही है कि आप सबको दस दस चॉइस देना है, ये दिया है, और उसमें कहा है हाँ विकल्प देना है, हाँ विकल्प क्या, उसको चॉइस कहिए, और उस दस चॉइस में कहा है कि तीन अनिवार्य चॉइस किए, उसमें कहा है कि आप जिला और प्रखंड दीजिए, आप घर और ही बताइए कि जो घर से दूर हैं तो कितना दूर हैं, पति पत्नी भी कहीं है तो कितना दूर है, आखिर साथ आना चाहते हैं तो आप हाँ हाँ वही कर रहे हैं, वही कह रहे हैं कि आप कहाँ, जहाँ आप पढ़ा रहे हैं वहाँ से घर से कितना दूर है, तो ये सब कुछ आप उल्लेख करते हुए दीजिए और फिर ये आवेदन पर विचार होगा।
हम्म। बिल्कुल। दस विकल्प अभी रखा गया है जी। चॉइस कहिए। हम्म। ठीक है। हम्म। हम्म, बिल्कुल। हम्म, हम्म। कि आपकी वर्तमान Posting कहाँ है और चॉइस वाली Posting कहाँ होनी चाहिए? जी, कितनी दूरी है उसकी? हाँ।
डेट तो पहले अनाउंस किया जा चुका है कि एक दिसंबर से पंद्रह दिसंबर तक आवेदन लिए जाएंगे और इस सब का फिर सरकार विचार करेगी।
हम्म।
ट्रांसफर देखिए दस हजार से अधिक की खुद ही कल विभाग ने जानकारी दी थी कि दो लाख साठ हजार जो आवेदन आ चुके थे, अभी तो बाईस नवंबर तक ना आना था, मुझे लगता है कोई तीन साढ़े तीन लाख आवेदन आए होते हैं।
हम्म। जी। हम्म, हम्म। तीन साढ़े तीन लाख जी।
हाँ, इसलिए मैंने आपसे भी कहा था कि नीतीश सरकार में सब रिकॉर्ड बन रहा है, बम्पर नियुक्ति, बम्पर ट्रांसफर, बम्पर आवेदन और फिर बम्पर रिजिग्नेशन।
हम्म। बम्पर आवेदन, जी। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
अभी सारे विशेष शिक्षक जो बनेंगे उनको रिजाइन भी करना है।
रिजाइन भी करना है, बम्पर रेजिग्नेशन जी।
तो कुल मिला कि चलिए, हाँ, इसलिए अब एक एक राहत भरी खबर है वैसे शिक्षकों के लिए जो सचमुच अपनी वर्तमान Posting से परेशान हैं, खुद अपने कुछ ऐसे कारण हैं जो उनके बस में नहीं है।
हम्म। हम्म, हम्म। बिल्कुल।
अब कोई असाध्य रोगी है, कोई गंभीर रोग से ग्रस्त है, सचमुच पति पत्नी दोनों नौकरी तो हो गई, दो जगह हो गए।
हम्म। हम्म, बिल्कुल।
अब वो जो बात आप लोग हम कह रहे थे रोज कि भाई ना नैहर में ना ससुराल में, ये कौन सी Posting हो रही है, पति पत्नी साथ रहेंगे।
हम्म। कौन सी Posting हो रही है? जी जी।
तो कुल मिला जुला कर ये मैं मानता हूँ कि बहुत उदार नीति के तहत आज सरकार एक मार्ग निर्देशिका लेकर आई है और ये एक स्वागत योग्य कदम है।
हम्म। हम्म। हम्म।
सरकार तो सचमुच में उस दिन भी औरंगाबाद के तेरह शिक्षकों के आवेदन पर कोर्ट ने सिर्फ उन्हें ही राहत दी थी।
जी। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
ऐसा नहीं था कि पूरे transfer posting की पॉलिसी को ही निरस्त कर दिया था।
हम्म। हम्म।
कहा था भी, ये बात सही है कि सरकार उस दिन कोर्ट में कोर्ट के बहुत सारे सवाल का जवाब नहीं दे पाई थी और खुद छः सप्ताह का समय ली, लेकिन सरकार ने कहा कि भाई जो आवेदन लेकर आए हैं तो प्राइमा फेसी देखता है कि मनमानी हो रही है, तो हाँ हाँ ऑब्जर्व किया था, तो उन तेरह शिक्षकों को कर दिया कि भाई तेरह शिक्षक का तो अभी रिलीफ इमीडिएट मिलता है और आप इक्कीस जनवरी को आप तो कोर्ट में तो अभी मामला विचाराधीन है ही।
हम्म। जी। हम्म। मनमानी हो रही है, ये कोर्ट ने भी एक्सेप्ट किया था। जी। बिल्कुल, हाँ। बिल्कुल बिल्कुल है जी।
इस बीच अब तो जो चीज को चैलेंज किया गया था वही निरस्त हो गया, रद्द कर दिया गया है, तो ऐसे ही वो केस इनफ्रक्चुअस हो गया।
हाँ। हम्म। हम्म हम्म।
अब एक नया गवर्नमेंट आखिर है तो हर विभाग में हर कर्मचारी के लिए ट्रांसफर की पॉलिसी है, लेकिन उसमें प्रत्येक पाँच साल पर ट्रांसफर होगा, ये सब अब तो सब भूल जाइए वो सब।
जी। बिल्कुल। हम्म हम्म। बिल्कुल। हम्म। अच्छा अरुण जी, हम आपसे ये भी जानना चाहेंगे कि अब तो यही वाली बात हो गई कि अब शिक्षकों को मन चाहा जिला मिल जाएगा, यानी कि अब सामूहिक तबादले की नहीं बल्कि ऐच्छिक स्थानांतरण की बात हो रही है।
हाँ नहीं नहीं देखिए, विशेष विशेष समस्या को लेकर जो अभी ट्रांसफर की नई, अब तो नीति है नहीं ऑर्डर है, ये निश्चित रूप से ऐच्छिक ही है।
हम्म। नहीं, बिल्कुल।
ऐच्छिक ही है। जी।
हाँ, शिक्षक जहाँ मांग रहे हैं, हाँ हाँ, अरे मांग ही रहा है जिला और प्रखंड दीजिए, अब इससे बढ़कर बात क्या होगी।
मनचाहा जिला मिलेगा। हम्म।
हाँ, गृह पंचायत वाली बात नहीं है, लेकिन किसी को कहा है कि नगर पंचायत, तो नगर पंचायत यहाँ बारह चौदह नगर निगम है, नगर परिषद है, नगर पंचायत है, तो सब तो एक इकाई न है।
हम्म।
इसलिए लेकिन ये बिल्कुल ऐच्छिक स्थानांतरण इसको आप कहेंगे।
बिल्कुल बिल्कुल। हम्म। हम्म।
और इस शिक्षकों के लिए जो चिरलंबित मांग थे थोड़ा, हाँ, पहले बिल्कुल बिल्कुल सुकून देने वाला है।
गुड न्यूज है ये वाले शिक्षकों के लिए। हाँ, हाँ।
और कहीं ना कहीं मुझे लगता है
कि यहाँ पर भी कहीं पेच तो फंसता हुआ दिखाई नहीं दे रहा है।
नहीं नहीं देखिए, अब पेच तो अभी नहीं है। देखिए, अब किसी सरकार जब एक फिर जिस नीति को रद्द कर दी और उसके बाद फिर तुरंत ही दूसरे ही दिन ट्रांसफर हम करेंगे, ये करने के लिए सरकार आ गई, तो उस नियत पर तो देखिए अंत है कहीं न, मांग का अंत है।
हम्म। हम्म। हाँ, बिल्कुल।
अब वो देखिए एक विशेष शिक्षकों की वो मांग अभी भी फिर मैं दोहराता हूँ कि सेवा निरंतरता की उनकी मांग पूरी तरह न्यायोचित है।
हम्म। हम्म।
इस पर सरकार को विचार करना ही होगा। आप जिस दिन से विशेष शिक्षक बना रहे हैं नियोजित शिक्षक को, तो और फिर इस्तीफा लीजिएगा तो उनके पुरानी सेवा का क्या होगा?
जी। क्या होगा? जी।
और एक साल से काम कर रहे हैं बीपीएससी वाले तो सारे सीनियर न हो जाएंगे भाई।
जी। बिल्कुल, बिल्कुल, बिल्कुल।
इसीलिए ये तो बिल्कुल न्यायोचित मांग है।
हम्म।
विश, जो विशेष शिक्षक बनने जा रहे हैं वो विशेष शिक्षक वही बन सकता है जो नियोजित शिक्षक रहा है।
बिल्कुल।
तो नई नौकरी और सेवा भी गायब, ये तो अंधेर गर्दी इसको आप कहिएगा, अन्याय है।
हम्म। बिल्कुल, ये अन्याय है।
इसलिए वो मांग पूरी होनी चाहिए।
जी।
कुल मिला जुला कर मान, मानता हूँ कि आज स्थानांतरण पदस्थापन की नीति के आलोक में जो गाइडलाइन आज सरकार लेकर आई है स्वागत योग्य है।
हम्म। हम्म।
ये शिक्षकों का ऐच्छिक ट्रांसफर है, भले ही अब जनरल नहीं हो रहा है, विशेष समस्या का एक, हाँ अपनी जरूरत तो सबको।
हम्म। ठीक है। हाँ। जिसको जरूरत है उनको मिल रहा है इसका लाभ। जी।
देखिए अभी ऐसी बात यदि आप कहेंगी ना तो दो लाख साठ हजार आवेदन आ गए थे, वो मैं जो साढ़े तीन लाख कह रहा हूँ, अभी जो सरकार लेकर आई है ना, जो पॉलिसी लेकर आई है, देखिएगा इसमें भी एक लाख से अधिक आवेदन आएंगे।
हाँ। हम्म। हम्म। हाँ। एक लाख से अधिक आवेदन यहाँ पर भी आएगा।
हाँ, उससे कम नहीं आएगा ज़्यादा। अब देखिए ना, पच्चीस हजार जो शिक्षक या शिक्षिका लोग एक अनुमान बता रहे हैं कि बीस से तीस परसेंट इसमें कुमारी लड़कियां नौकरी मिली है।
हम्म।
अब वो तो परिवार नौकरी के लिए मैं जानता हूँ दर्जन भर को जो बिहार के रहने वाले हैं ऐसे लोगों को, अब वो कहीं डेरा लेकर कहीं किसी परिवार में बिटिया बन के रह रही है अभी।
हम्म। हम्म। बिल्कुल, जी, जी, जी।
अब जो एक सामाजिक व्यवस्था है हमें वो भी सोचना होगा।
हम्म। अच्छा, हमें ये भी यहाँ पर समझना होगा अरुण जी कि आपको भी याद होगा, अभी आपने जिक्र भी किया कि किस तरह से शिक्षा मंत्री ने प्रेस कॉन्फ्रेंस बुलाई थी और साफ-साफ कह दिया था कि तत्काल प्रभाव से हम इस स्थानांतरण नीति को स्थगित करते हैं। लेकिन उसके बाद आपने ये भी देखा कि एक बार फिर से सरकार ने transfer posting के लिए नई गाइडलाइन जारी कर दी है। ये परिवर्तन कैसे कैसे आ गया?
नहीं, अब चुनाव जो नज़दीक है ना, देखिए पाँच लाख मैं बराबर कह रहा हूँ कि पाँच लाख शिक्षक नहीं, पाँच लाख परिवार है।
अच्छा। हम्म। हम्म।
पाँच लाख परिवार का मतलब एक परिवार में पाँच भी गिनिएगा तो पाँच पच्चे पच्चीस, लाख ये वोटर देवता एक तरह से हो गए।
हम्म। बिल्कुल।
और अब जो उसको सगे संबंधी को भी जोड़िएगा, कोई होती है नहीं, ऐसा नौकरी दे दिया nitish kumar ने, देखिए कि मेरे लिए अभिशाप बना हुआ है, तो कितने लोगों का हाई लेते।
हम्म। जी। हम्म।
तो आज सरकार कम से कम, लेकिन देर सबेर, हाँ वो भी एक है।
हम्म। स्कूल टाइमिंग भी बदल दी।
अभी चलिए आधा घंटा ही थोड़ा सा उसमें भी नहीं नहीं रहा।
है? जी जी, कुछ तो राहत मिली।
तो भाई सीएम ने कहा था कि दस से चार, तो साढ़े नौ से चार हुआ है।
जी बिल्कुल। हम्म, हम्म, हम्म।
तो निश्चित रूप से अब के के पाठक तो है नहीं ना, वो तो तुरंत कुछ उनको सुधार करने के लिए कहा जाता तो छुट्टी पर चले जाते थे।
बिल्कुल। जी।
ऐसा तो होना नहीं चाहिए। देखिए ये मैं मानता हूँ कि ये जो संसदीय प्रणाली है ना, ये पूरे देश भर और संसदीय इतिहास में मुख्यमंत्री के पद का कहीं ना कहीं उसे गरिमा गिरी।
हम्म, हम्म।
कोई मुख्यमंत्री सदन में कोई घोषणा करे और लागू नहीं हो, मैं उसको उस रूप से लेता हूँ।
गरिमा।
किसी अधिकारी, देखिए कोई अधिकारी का ईमानदार होना क्या उसे गुस्ताखी करने की छूट है?
मजाक था, सिर्फ और सिर्फ मजाक था। जी। बिल्कुल।
उसको चीफ मिनिस्टर और गवर्नर को भी बात अवहेलना करने की छूट है? ये बहुत रोषजनक बात मैं कह रहा हूँ।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म, हम्म।
ये चीज़ है, अधिकारी यदि अच्छे हैं तो ये समाज के लिए अच्छा अच्छा वो डिलीवर करेंगे।
हम्म।
के के पाठक बहुत सारे अच्छे फैसले लिए, स्कूलों में टाइमिंग
जी। लेकिन आप अपने मुखिया की ही बात नहीं मानिएगा, ये कहाँ से जायज है?
थोड़ी देर के लिए शिक्षा मंत्री को भी यदि नहीं लगा रहे थे, यह भी स्वागत योग्य कदम, भले नीतीश जी को अच्छा लग रहा होगा।
हैं? जी, जी। नहीं था, नहीं था, बिल्कुल।
वही आप शिक्षा मंत्री पॉलिटिकल एग्जीक्यूटिव ही हेड होता है।
हम्म।
अब विभाग में शिक्षा मंत्री, आज सुनील कुमार जी हैं शिक्षा मंत्री, अब विभाग में श्री सिद्धार्थ नहीं माने, ये क्या मैसेज जाएगा?
बिल्कुल होता है जी। हम्म, हम्म। हम्म। क्या मैसेज जाएगा, बिल्कुल मजाक बन के रह जाएगा।
कुल मिला जुला कर देखिए, लेकिन अब जो कुछ हुआ वो भी मुख्यमंत्री के कारण हुआ था।
जी। हम्म, हम्म।
अब मुख्यमंत्री चाहते चंद्रशेखर अपने बयान वीर हो गए थे और शिक्षा विभाग का कम और कुछ ज्ञान ज़्यादा बटोर रहे थे या ज्ञान दे रहे थे।
हम्म। जी, जी, जी। हम्म।
तो देखिए मान सम्मान से न रहे और मान सम्मान क्या हुआ सो आप देख लीजिए, विभाग में उनके पीएस को जाने तक की मनाही करा दी गई थी, ऐसा कभी सुना था?
हम्म। हम्म। हम्म, लेटर जारी हो गया था, बिल्कुल बिल्कुल।
अरे भाई जो प्राइवेट सेक्रेटरी भी प्राइवेट आदमी है, उस जिस दिन तक आ गया ना वो सरकारी सेवा में है, आप उसको सचिवालय में आने से मिनिस्टर का पीए नहीं जाएगा।
जी बिल्कुल। हम्म। हम्म।
क्या क्या आदेश हुआ देखिए, कुछ चीज़ें ऐसी है, नौकरशाही को आप यहाँ नहीं लाइएगा, ये नहीं चल सकता है।
हम्म, हम्म।
लेकिन मुख्यमंत्री nitish kumar के कार्यकाल में नौकरशाही का ये मिजाज यदि उसको प्रमोट किया जाता है, उसको प्रश्रय दिया जाता है, ये दुखदाई है।
हम्म। हम्म। दुखदाई है। तो सुना आपने क्या कुछ बताया है अरुण पांडे जी ने, तो तफसील से हम लोगों ने चर्चा की है और आपको भी बताया है कि अब शिक्षा विभाग ने कौन सा नया आदेश जारी कर दिया है। तो फिर ये पूरी बातचीत आपको कैसी लगी है कमेंट करके हमें जरूर बताइएगा। तो ऐसे तमाम अपडेट्स के लिए बिल्कुल ऐसे ही हमारे साथ बने रहिएगा और देखते रहिएगा Live Cities. बहुत शुक्रिया।